माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल को सीखने की आज की इस वीडियो में हम लोग Spreadsheet, Workbook और Worksheet इन तीनों में क्या डिफरेंस है इसके बारे में सीखने वाले हैं। Workbook और Worksheet में क्या डिफरेंस होता है इसके बारे में हमने पहले भी सीखा है। उस वीडियो का लिंक मैं आपको ऊपर आई बटन में दे दूंगा, आप लोग उस वीडियो को भी जरूर देखें। लेकिन Spreadsheet क्या होती है इसके बारे में बहुत से लोगों को अब भी कंफ्यूजन है, इसलिए आज हम Spreadsheet, Workbook और Worksheet इन तीनों के बारे में ही सीखने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, अब सीखना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम Spreadsheet के बारे में समझते हैं कि Spreadsheet किसे कहते हैं। कंप्यूटर में कुछ सॉफ्टवेयर्स ऐसे होते हैं जिनकी हेल्प से हम लोग पर्सनल या वर्क रिलेटेड फाइल्स को क्रिएट कर सकते हैं। Spreadsheet भी कंप्यूटर का ऐसा ही एक सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम होता है जिसकी हेल्प से हम लोग पर्सनल, प्रोफेशनल, एजुकेशनल या बिजनेस रिलेटेड फाइल्स को क्रिएट कर सकते हैं। Spreadsheet की हेल्प से डाटा को क्रिएट और ऑर्गेनाइज करना बहुत ज़्यादा आसान है। Spreadsheet में हम डाटा को रोज एंड कॉलम्स में, मतलब कि टेबल की फॉर्म में क्रिएट करते हैं और फिर उस डाटा पे डिफरेंट टूल्स की हेल्प से या फिर फॉर्मूलाज और फंक्शंस का यूज करके हम कई सारी डिफरेंट कैलकुलेशंस को भी परफॉर्म कर सकते हैं। Spreadsheet Program के कुछ एग्जाम्पल्स हैं जैसे कि गूगल शीट्स और माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल। और भी बहुत सारे Spreadsheet प्रोग्राम्स हैं, लेकिन ज़्यादातर हम इन दो स्प्रेडशीट्स का ही यूज़ करते हैं। इसलिए आपको बस इतना समझना है कि अगर हम गूगल द्वारा बनाए गए Spreadsheet Program का यूज़ करना चाहते हैं तो हम गूगल शीट्स का यूज़ कर सकते हैं, और अगर हम माइक्रोसॉफ्ट द्वारा बनाए गए Spreadsheet Program का यूज़ करना चाहते हैं तो हम माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का यूज़ कर सकते हैं। गूगल शीट्स के बारे में हम डिटेल में आने वाली वीडियोस में ज़रूर सीखेंगे, लेकिन आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं माइक्रोसॉफ्ट द्वारा बनाए गए Spreadsheet Program की, मतलब कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की। और क्योंकि एक्सेल एक Spreadsheet Program है, इसलिए यहाँ पर हम डाटा को टेबुलर फॉर्म में, मतलब कि रोज एंड कॉलम्स की फॉर्म में स्टोर करते हैं। अभी तक हमने Spreadsheet के बारे में अच्छे से सीख लिया है कि Spreadsheet क्या होती है। Spreadsheet के बाद अब हम Workbook के बारे में समझते हैं। Workbook को समझने के लिए हम Workbook को एज अ नोटबुक मान लेते हैं, जो कि स्कूल्स या कॉलेजेस में हम सब लोगों ने बहुत यूज की है। अलग-अलग सब्जेक्ट्स के लिए अलग-अलग नोटबुक, जो कुछ भी स्कूल्स या कॉलेजेस में हमें पढ़ाते हैं वो सब हम नोटबुक्स में लिखते हैं ताकि एग्जाम्स के टाइम वो सब पढ़ने के काम आए। स्कूल्स या कॉलेजेस में जैसे डिफरेंट सब्जेक्ट्स के लिए हम अलग-अलग नोटबुक्स बनाते हैं, ठीक वैसे ही एक्सेल में भी डिफरेंट टाइप्स के डाटा को सेव करने के लिए हम अलग-अलग Workbook बना सकते हैं। हमने पहले से ही कुछ वर्कबुक्स को डेस्कटॉप पे सेव किया हुआ है।
हम एक्सेल को एज अ Workbook कैसे सेव करते हैं इसके बारे में हमने डिटेल में एक वीडियो में सीखा है। उस वीडियो का लिंक मैं आपको ऊपर आई बटन में दे दूंगा, आप लोग उस वीडियो को भी जरूर देखें। यहाँ पर हम कंप्यूटर की स्टोरेज कैपेसिटी के हिसाब से अपनी नीड के अकॉर्डिंग जितनी चाहे उतनी वर्कबुक्स को कंप्यूटर में सेव कर सकते हैं, जिसका फायदा ये होगा कि कंप्यूटर में हमारा डाटा पूरी तरह से ऑर्गेनाइज रहेगा। Workbook के बाद अब हम worksheet को समझते हैं। Worksheet को समझने के लिए भी हम फिर से नोटबुक वाले एग्जाम्पल को ही कंटिन्यू करते हैं। जिस तरह से नोटबुक के अंदर बहुत सारे पेजेस या शीट्स होती हैं, सेम उसी तरह से जब भी हम ब्लैंक Workbook को क्रिएट करते हैं तो Workbook के अंदर भी एक या एक से ज्यादा शीट्स बनी होती है, जिसे worksheet कहते हैं। Worksheet एक सिंगल पेज होता है जिसके अंदर हम डाटा को सेल में ऐड करते हैं, जो कि रोज एंड कॉलम से मिलकर बनता है। Workbook के अंदर बाय डिफॉल्ट कितनी शीट्स बनी होती है वो इस बात पे डिपेंड करता है कि हम एक्सेल का कौन सा वर्जन यूज कर रहे हैं। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का जो वर्जन हम यूज कर रहे हैं इसमें अभी एक ही ब्लैंक worksheet बनी हुई है, लेकिन यहाँ पर हम मल्टीपल वर्कशीट्स को भी ऐड कर सकते हैं। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में Workbook के अंदर हर worksheet का एक नाम होता है जो कि हमें नीचे शीट टैब्स के ऊपर शो होता है। बाय डिफॉल्ट ये शीट वन रहता है और अगर प्लस साइन पे क्लिक करके हम न्यू Worksheet को ऐड करते हैं तो वो शीट टू के नाम से ऐड होगी और इसी तरह से प्लस साइन पे क्लिक करके हम शीट थ्री, शीट फोर और शीट फाइव ऐसी जितनी चाहे उतनी न्यू Worksheet को Workbook के अंदर ऐड कर सकते हैं। अगर हम worksheet के नाम को चेंज करना चाहते हैं तो हम शीट टैब पे डबल क्लिक करके इसके नाम को भी चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आज हमने Spreadsheet, Workbook और Worksheet इन तीनों में क्या डिफरेंस है इसके बारे में डिटेल में सीखा। आज हमने सीखा कि एक्सेल में जिस शीट के अंदर हम डाटा को ऐड करते हैं उसे Worksheet कहते हैं। फिर एक या एक से ज्यादा Worksheet से मिलकर जो फाइल बनती है जिसे हम कंप्यूटर में सेव करते हैं उसे Workbook कहते हैं। और जिस सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम का यूज करके हम Workbook और Worksheet को क्रिएट करते हैं उसे Spreadsheet कहते हैं। इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपको कुछ भी पूछना हो तो आप कमेंट करके जरूर पूछें। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल से रिलेटेड हम आपके लिए और भी वीडियोस लाते रहेंगे। धन्यवाद।